दोस्तों आज की कहानी सच्ची घटना पे आधारित है लाल साडी वाली चुड़ैल पिछले महीने हिमाचल में मुझे स्थानिय देज्टा की ये शाकी निकलती होई दिकीत वहीं से शुरू हुआ हमारा डिसकेशन हिमाले के भूत और चुड़ैलों के बारे में और तभी ड्राइवर भया ने हमें आखों देखी सच्ची चुड़ैलों की घटनाएं सुनाई हमारे गाम में उगर है तो पिट्लू बोलते हैं इसको पिट्लू इशम्या कि पार से गया है अच्छा लुए तो स्वारिये लेके जा रहा था उगर ना तो भी बैठागी नालसाडी वड़े उसे जो आप्टे देते तो बशा लेते कि उन गाम है इतनी बस सर्विस की होती है कि एक बार उनका भाई सवायरी लेके जा रहा था गाउं की करा और कई ओरते आंके उसमें बैठी पैसेंजर बैठी और एक एक करके उतरते रहे चड़ते रहे और तभी वो लालसाडी वाली एक आउरत भी उनकी गाडी में आके बैठी जब उसको ड्रोप किया लेडिस को उसने बुला कि अब वहां पर जो साथ में एक दूसरी महिला बैठी थी उनकी नदर ड्राइवर की जो एक रहे होता है शीशे में पड़ी और उसमें देखा कि उसके पास में जो लाल साडी में महिला बैठी है उस शीशे में देखी नहीं रही है अब वो समझ गई कि ये मामला गड़बड है और उसका स्टॉप आ गया तो उतरने से पहले उसने काफी कोशिश की कि ड्राइवर को आगा कर दे उसने ड्राइवर को बोला कि हमारे घर हमारे साथ चलो चायवाय पीके जाओ परन्तू ड्राइवर ने नहीं सुना और वो समझ ही नहीं पाया कि ये क्या बोल रही है उस अगर बहुत जोल गाया उसने पर बैठा नहीं चला गया जैसे उसका स्टॉप आया और वो नीचे उतर के आई और अपने असली रूप को दिखाया जब स्टॉप आया लाल थाड़ी वाली और अउरत का तब उचके आंके पटी की पटी रह गई पर वो वापस ड्राइवर कभी घर लॉट के नहीं आ पाया वाली चुड़ायल कई जनों को दिखती है जो भी उसे लिफ्ट देता है फिर घर नहीं लॉट आपाया झाल